नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर नाइन को हम लोग यहाँ पे खत्म करेंगे, एडवेंट ऑफ Portuguese. भाई Portuguese के बारे में यहाँ पे बातचीत करेंगे। वैसे तो खैर Portuguese एक बड़ा टॉपिक है, अगर आप चैप्टर नंबर नाइन को देखोगे काफी बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने पहले भी आपको दी है। अगर आपने मेरी स्पेक्ट्रम की मीडियल हिस्ट्री की किताब की वीडियोस देखी हैं तो आपको बहुत सी इंफॉर्मेशन यहाँ पे रिपीटेड दिखेगी, बट ठीक है, मजा आएगा यहाँ पे आपको स्टोरी सुनने में। दो अलग अलग हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव्स देखने को मिलेंगे। एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव Portuguese के बारे में दिया हुआ है बहादुर शाह के कंटेक्स्ट में, कहाँ पे स्पेक्ट्रम मिडल हिस्ट्री में, एक यहाँ पे दे रखा है। बहरहाल टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है। ओके, अगर आप इसको कनेक्ट करके समझने की कोशिश करें, मैं थोड़ा बहुत मैप्स वगैरह भी आपके लिए इंक्लूड करूंगा जब जब जरूरत पड़ेगी। तो एडवेंट ऑफ द Portuguese, देखिए Portuguese की एंट्री हुई इंडिया में कब, दो चीजों के बारे में बात करें, एक तो एडवेंट ऑफ द Portuguese, दूसरा Portuguese impact on Indian trade, society and politics. तो Portuguese की एंट्री हुई इंडिया में वास्को डिगामा के फॉर्म में, जब इसने कलकत्ता में, सॉरी कैलिकट में अपने कदम रखे। कैलिकट में चौदह सौ अंठानवे, वन फोर नाइन एट में दो शिप्स के साथ पहुंचा यहाँ पे वास्को डिगामा। इसको यहां तक आने में मदद किसने की थी, तो गुजराती पायलट्स ने मदद की थी जो कि अबोर्ड थे। अफ्रीकन कोस्ट से कैलिकट आना अपने आप में मुश्किल बात है। ओवरऑल आप समझिए, ये है इंडिया, ठीक है भाई। अब इंडिया की यहां पे मान लो कहीं पे ये इनका शिप पहुंचा और इधर है आपका अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, इधर है आपका मदागास्कर। तो अफ्रीका से सेल करते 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 यहां पहुंचना अपने आप में मुश्किल काम है। पूरा का पूरा इंडियन ओशन है बीच में, ठीक है, पूरा का पूरा आप कह लीजिए अरेबियन सी है बीच में। तो इस ट्रेकरस जर्नी को बिना किसी एक्सपीरियंस के पूरा करना बहुत मुश्किल होता है। तो इसीलिए यहाँ पे वास्को डिगामा को पहले ही पता था, इसने दो गुजराती पायलट्स को हायर किया, उनको पैसे वगैरह दिए और बोला कि हमें लेके चलो। और फाइनली ये इन यूरोपियंस को लेके पहुंचे इंडिया के अंदर। अब यूरोपियंस की एंट्री हो चुकी थी इंडियन ओशन में, इनफैक्ट इंडिया इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, और अब धीरे धीरे ये डोमिनेंट होना शुरू होंगे। और जैसे जैसे ये यूरोपियंस ट्रेड में डोमिनेंट होंगे, ये अपने आप को पॉलिटिकली भी डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे। और जब यूरोपियंस ट्रेड को अपनी मोनोपोली बनाएंगे तो नुकसान किसको होगा, इंडियन ट्रेड को और इंडियन ट्रेडर्स को, क्योंकि फिर यूरोपियंस इस ट्रेड को अपने फेवर में घुमाने की कोशिश करेंगे, अपना फायदा को ज्यादा देखेंगे और जो बाकी ट्रेडर्स हैं उनके फायदे को बैकबर्न में रख देंगे। फिर देखिए क्या बोला जा रहा है कि एक यहां पे स्टेटमेंट लिखा हुआ, the picture has been called into question by both western and Indian historians, specially after World War Two and the end of European political rule over the countries of the region. मतलब खास बात यह है कि बहुत सारे जो हिस्टोरियंस हैं ना, वो चीजों को इस प्रकार से जस्टिफाई करते हैं कि कहीं ना कहीं जो यूरोपियन कल्चर है वो कंट्रीज में जब पहुंचा है ना, तो उसका इन कंट्रीज पे फायदा भी बहुत हुआ। नॉर्मल कर केसेस में वो कंट्रीज जो कि कॉलोनियलिज्म से गुजरी हैं, जैसे कि इंडिया की बात कर लो, आप किसी और कंट्री अफ्रीकन कंट्रीज की बात कर लो, जिनका कोई कॉलोनियल मास्टर रहा है, इंग्लैंड रहा है, फ्रांस रहा है, जर्मनी रहा है, स्पेन रहा है, यूएसए रहा है, इन सब ने कॉलोनियलिज्म के अगेंस्ट लिखा है। लेकिन जो कॉलोनियल कंट्रीज हैं उनके हिस्टोरियंस ने क्या लिखा है, उन्होंने लिखा है कि भाई देखिए इस कॉलोनियल राज ने इन कंट्रीज को डेवलप करने का मौका दिया।
ये कंट्रीज कैसे जस्टिफाई करती हैं कि भाई इंडिया, और ये बात कुछ हद तक देखिए सही भी है, इंडिया कभी अपने आप में पूरा देश था नहीं, अलग अलग छोटे छोटे रजवाड़े थे। आज की डेट में आप देख लो तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में से तीन अलग अलग मेजर कंट्रीज निकली हैं। इंडिया निकली है, पाकिस्तान निकली है, बांग्लादेश निकली है। पहले पूरा का पूरा इलाका अंग्रेजों के कंट्रोल के अंदर आता था, लेकिन ये पूरा का पूरा इलाका अलग अलग राज रजवाड़ों में बटा हुआ था, कोई एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट नहीं थी। जब कॉलोनियलिज्म के चलते अंग्रेजों ने हमको कब्जा किया तो अनइंटेंशनली उन्होंने हमको एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट में बदल दिया, जिससे नेशनलिज्म की भावना उठी। उस नेशनलिज्म की भावना के बीच में फूट डाल दी धर्म ने, और धर्म के नाम पे पाकिस्तान अलग हो गया, और फिर पाकिस्तान दो टुकड़ों में बंट के पाकिस्तान और बांग्लादेश बन गया। चलिए, अब वो तो खैर एक अलग ही कहानी होगी, एक बेसिक कहानी हो गई। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि Portuguese का हमारी इंडियन सोसाइटी पे, इकोनॉमिक्स पे और पॉलिटिक्स पे क्या फर्क पड़ा। ओके, और सबसे पहले उन फैक्टर्स को समझते हैं कि क्यों ये Portuguese इंडिया में एंट्री मारेंगे। बट उससे भी पहले वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा देना, हो सके तो ज्वाइन बटन जरूर दबाओ दोस्तों, आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी मदद मिलती है। ओके, आपके ज्वाइन बटन दबाने में ज्यादा नुकसान है नहीं, but it is helpful to me in the long term. और मैं रेगुलरली वीडियोस बनाता रहता हूँ ज्वाइन बटन वालों के लिए, आगे बनाऊंगा, और तो अगर आप दबा देंगे तो हेल्पफुल रहेगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है अगर आप मेरे से कनेक्टेड रहना चाहते हैं तो। तो फिर क्या बताया जा रहा है देखिए, very broadly the Portuguese came to India at a time when European economy was growing rapidly thanks to the expansion of land under cultivation on account of drainage of marshes and cutting of forest, the introduction of an improved plow and the scientific rotation of crops, which also led to an increase in the growth of cattle and supply of meat. The growth was reflected in the rise of towns and increase of trade, both internal and external. क्या बताया जा रहा है यहाँ पे? बताया जा रहा है कि देखिए यूरोपियन इकोनॉमी बहुत तेजी से बढ़ रही थी। यूरोप में जो लैंड था जिसके ऊपर एग्रीकल्चर होता था वो बहुत तेजी से बढ़ रहा था, फॉरेस्ट बहुत तेजी से काटे जा रहे थे, ठीक है ना। मतलब एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी में वहां पे आप कह सकते हो इनोवेशन आया था, उनकी एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बढ़ी थी। बहुत नए नए तरीके के ये एग्रीकल्चर टेक्निक्स जैसे क्रॉप रोटेशन करना, सॉइल की फर्टिलिटी का ध्यान रखना, कैटल का ट्रेड बढ़ने लगा, मीट की सप्लाई बढ़ने लगी। अब जब इकोनॉमिक एफ्लुएंस आएगा तो लोगों के पास पैसा ज्यादा आएगा, तो बड़े बड़े टाउन्स बनेंगे, ट्रेड बढ़ेगा, इंटरनल और एक्सटर्नल ट्रेड बढ़ेगा। आप समझिए, इंटरनल ट्रेड तो चलो यूरोपियन कंट्रीज आपस में लैंड के थ्रू इंटरनल ट्रेड कर रही हैं, एक्सटर्नल ट्रेड मतलब बाकी दुनिया से ट्रेड कर रही हैं, और बाकी दुनिया से ट्रेड करना है तो कैसे करना पड़ेगा? समुद्र के रास्ते करना पड़ेगा। फिर खास बात यह थी कि यूरोप के अंदर ओरिएंटल गुड्स की रिक्वायरमेंट थी। अब यहां पे होता है कि ओरिएंटल का मतलब क्या होता है, मैंने पहले भी समझाया है।
कुछ कुछ एशिया के कैरेक्टरिस्टिक का बोल सकते हो। ईस्ट एशिया के आसपास के इलाके को, एशिया के आसपास के इलाके को ओरिएंटल बोला जाता है, ठीक है ना। तो ईस्ट एशिया थोड़ा बहुत लगभग ईस्ट में आएगा। इनफैक्ट एशिया वैसे भी ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है, ठीक है ना। अगर आप इंग्लैंड से मान लो कि हाँ भाई इनका प्राइम मेरिडियन गुजर रहा है तो उसके ईस्ट में आता है आपका, तो एशिया ईस्ट में पड़ता है और एशिया का भी ईस्ट एशिया वाला जो हिस्सा होता है उसको आप बोलते हो ओरिएंटल। तो भाई जो ओरिएंटल गुड्स थे, जो एशिया से ईस्ट से ओरिजिनेट होने वाले जो गुड्स थे, उनकी काफी डिमांड थी किसके अंदर, यूरोपियन मार्केट्स के अंदर। इसमें से चाइना का सिल्क आता था, इंडिया का मसाले, इंडिया के ड्रग्स, साउथ ईस्ट एशिया के मसाले, साउथ ईस्ट एशिया के ड्रग्स, ये सब बहुत बिकते थे यूरोप, ये बिकते थे यूरोपियन मार्केट में। अब जब यूरोपियन मार्केट में इकोनॉमिक एफ्लुएंस आया, रिवाइवल हुआ इकोनॉमिक, तो वहां पे लोगों की डिमांड बढ़ी। अब लोगों को ज्यादा मसाले चाहिए थे, ज्यादा काली मिर्च चाहिए थी, ज्यादा पेपर चाहिए था, चीजों को पैलेटेबल बनाने के लिए। पहले क्या था कि मीट लिया, मीट को भूंज दिया, उसमें नमक मारा, खा लिया। लेकिन अब क्या है कि उनको पता चल चुका था कि भाई कुछ मसाले होते हैं जिनको अगर आप मीट के ऊपर लगा लो और खा लो तो बड़ा स्वाद आ जाता है। आज के डेट में भी अगर आप टर्की जैसी कंट्रीज में जाएंगे और यूरोपियन कंट्रीज में जाएंगे तो आज भी वो चिकन और मटन को ऐसा खाते हैं कि भाई उसके ऊपर नमक लगा दिया, भूंज दिया, खा गए। ये मैरिनेशन वाला कंसेप्ट इंडिया के अंदर चलता है कि हाँ भाई हमारे जो मास्टर शेफ है वो दिखा रहे हैं कि थोड़ी दालचीनी मारी, थोड़ी हल्दी पाउडर मारा, थोड़ा आपका गरम मसाला मारा, थोड़ा आपका धनिया पाउडर मारा, कश्मीरी देगी मिर्च मारी और उसके बाद आपने मैरिनेट किया पूरी रात और सुबह भूंजा। नहीं, अब क्या था कि इन यूरोप वालों को भी पता चल गया था कि मसाले लगा के अगर खाओ मीट तो मजा आ जाता है। पहले बस नमक लगा के मीट खाते रहते थे, तो ऑब्वियसली बात है अब पेपर की डिमांड बढ़ेगी, स्पाइसेस की डिमांड बढ़ेगी और वहां तो स्पाइसेस है नहीं। ओके, अच्छा एक और चीज थी, विंटर्स के समय पे चूंकि एग्रीकल्चर कम पड़ जाता था तो एनिमल्स को स्लॉटर किया जाता था और उनको खा लिया जाता था। तो मीट खाने के लिए तो वैसे भी स्पाइसेस चाहिए, और अब तो खाने में भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में भी आप दाल बनाने में भी स्पाइसेस डाल ही सकते हो। तो जो पेपर था, काली मिर्च थी, it was brought to Levant. अब आप बोलोगे कि सर ये लेवेंट क्या है, तो मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं। यहां पे मैप जब आगे आएगा तो मैं आपको चीजें दिखाऊंगा। बहरहाल यहां जो समझा रहा हूं उसको समझिए, मैं थोड़ा इसको मिटा देता हूं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप मैप को इमेजिन कर पाओ, ये अफ्रीका का ईस्टर्न कोस्ट है, ये यहां पे इजिप्ट है, ठीक है भाई। इस तरफ है आपका रेड सी। रेड सी को जैसे क्रॉस करोगे ना तो ऊपर की तरफ आपका क्या क्या आएगा, यहां पे आएगा आपका इजराइल, ठीक है, ये आपका इजराइल है। उसके ऊपर जाओगे तो आपका आएगा लेबनान, ईस्ट में जाओगे तो इधर आएगा सीरिया, ओके। सीरिया के साउथ में जाएंगे और इजराइल के ईस्ट में तो आएगा आपका जॉर्डन। इस तरफ अगर आप आओगे तो आएगा आपका इराक। अब आप बोलोगे सर कि ये सब क्या बता रहे हो, आप ये बताओ कि लेवेंट के इलाके में क्या क्या आता है, लेवेंट कंट्रीज कौन कौन सी हैं। तो लेवेंट में आता है आपका लेबनान, याद रखिएगा, ध्यान सुनिएगा, Syria, Iraq, Palestine, Jordan. Lebanon, Syria, Iraq, Palestine, Jordan, ये लेवेंट रीजन का पार्ट है। सात लाख तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर का इलाका है। Mediterranean की कोस्ट लाइन पे ये पूरा का पूरा इलाका पड़ता है। तो अब आपको क्लियर होना चाहिए कि लेवेंट क्या है। मैंने यहाँ पे नक्शा इसलिए नहीं बनाया है, मतलब आपको पूरा पूरा नक्शा की इमेज भी मैं दिखा सकता हूँ, बट मैं यहाँ पे कंट्रीज को ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ ताकि आप एक को हल्का फुल्का आइडिया रहे कि यहाँ पर इन कंट्रीज की ओरिएंटेशन क्या है। आगे नक्शे भी मैं आपको बहुत सारे दिखाऊंगा और इस प्रकार के नक्शे मैं आपको दिखाता ही रहता हूँ। क्लियर हो गई बात? तो ये जो काली मिर्च थी, पेपर थी, ये पहले लेवेंट लाई गई और लेवेंट की जस्ट नीचे ही आ जाओ तो इजिप्ट भी आ जाता है, ब्लैक सी पोर्ट पे लाई गई। चलिए थोड़ा आपको नक्शा दिखाई देता हूं। ये आपको लेवेंट के आसपास का इलाका नजर आ रहा है, ठीक है। This is basically the area near Levant. कौन कौन सी कंट्रीज मैंने आपको बताई यहाँ पे। तो ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे लेबनान नजर आ रहा है, इसका बेरूत पोर्ट है जहां पे रिसेंटली बहुत तगड़ा ब्लास्ट हुआ था। फिर यहाँ पे आपको सीरिया नजर आ रहा है जिसमें अब एक अनएंडिंग वॉर चल रहा है। इधर है आपका इराक, पेलेस्टीन तो आपको पता ही है भाई, इजराइल के एक तरफ आपकी जो गाजा पट्टी है वहां पे है आपका पेलेस्टीन, ये गाजा स्ट्रिप दिख रही है। दूसरा आप कह सकते हो कि इस तरफ वेस्ट बैंक में ये जो पूरा पूरा इलाका है ये आपका पेलेस्टीन का है। और फिर जॉर्डन, जॉर्डन आपको ये दिख रहा है यहाँ पे। तो ये तो हो गया आपका ओवरऑल लेवेंट का इलाका। ब्लैक सी के पोर्ट्स कौन कौन से, तो ब्लैक सी के आसपास ये आपको क्रीमियन पेनिनसुला दिख रहा है जिसको रशिया कब्जा चुका है। नॉर्थ में ब्लैक सी की यूक्रेन नजर आ रहा है, ईस्ट में और नॉर्थ ईस्ट में आपको रशिया नजर आ रहा है, इधर ब्लैक सी में जॉर्जिया नजर आ रहा है। साउथ में चले जाएंगे तो टर्की की एक बहुत बड़ी बाउंड्री लगती है आपकी ब्लैक सी के साथ। फिर वेस्ट में देखिए तो आपको ओवरऑल रोमानिया नजर आएगा और बुल्गारिया नजर आएगा। तो ये आपकी ब्लैक सी है और ब्लैक सी के पोर्ट्स पे भी आप कह सकते हो कि बहुत हद तक पेपर की ट्रेडिंग होती थी। इजिप्ट कहां नजर आ रहा है, तो इजिप्ट इधर नजर आ रहा है आपको, ये रहा आपका इजिप्ट, ठीक है। नीचे की तरफ देखेंगे ये जो आपको इलाका दिख रहा है ये है आपका सिनाई पेनिनसुला। यहाँ पे गल्फ ऑफ अकाबा है, Gulf of Aqaba Red Sea का एक्सेस देता है किसको, इजराइल को। इसी गल्फ ऑफ अकाबा को ब्लॉक कर रहा था इजिप्ट कि भाई वो जो सिक्स डे वॉर था 1967 का वो छिड़ गया था। इस प्रकार की लोकेशन से ही आपको हिस्ट्री को रिलेट करना है। यहां से आपका रेड सी नीचे की तरफ शुरू हो जाएगा और ये आपका इधर Mediterranean सी है।
बहुत सारे और क्वेश्चंस बनते हैं कि ईस्टर्न Mediterranean कौन कौन सी कंट्री के साथ बॉर्डर लगाता है, तो याद रखिएगा Turkey, Syria, Lebanon, Israel, Egypt, ठीक है, ग्रीस, ये सब कंट्रीज के नाम आप याद रखिएगा। चलिए, तो बेसिकली हमने देखा कि जो काली मिर्च थी, पेपर थी, वो लेवेंट के रीजन में आती थी, इजिप्ट में आती थी, ब्लैक सी पोर्ट्स में आती थी, कुछ हद तक लैंड के रास्ते के भी आती थी, कुछ हद तक सी से भी आती थी। जब आप बोलोगे लैंड के रास्ते से कैसे आएगी, तो समझिए ये जो टर्की नाम का देश है, ओके, यहाँ पे इसकी एक आइकॉनिक सिटी है इस्तानबुल। अब ये टर्की नाम का देश कुछ हद तक आपका एशिया में, ज्यादातर ये एशिया में ही है और कुछ हद तक ये यूरोप में। तो एक लैंड एक्सेस सीधा मिल सकता है आपको। इधर बल्गेरिया नजर आ रहा है, इधर ग्रीस नजर आ रहा है, इधर रोमानिया नजर आ रहा है, सर्बिया नजर आ रहा है, मैसेडोनिया नजर आ रहा है। तो इधर से जो ट्रेड है वो बाई लैंड भी होता है। छोटी सी बीच में जो स्ट्रेट आती है सी। अच्छा एक और चीज, अब क्या ये तो खैर बहुत ही आसान क्वेश्चन है, मैं पूछूंगा नहीं। ये जो यहाँ पे वाटर बॉडी दिख रही है ना, जो कनेक्ट करती है ब्लैक सी को सी ऑफ मरमरा के साथ, इसको बोलते हैं स्ट्रेट ऑफ बॉस्फोरस या फिर बॉस्फोरस स्ट्रेट। तो बस एक छोटी सी बॉस्फोरस स्ट्रेट क्रॉस करनी है और आप देख सकते हो कि जो गुड्स हैं वो यूरोपियन साइड से एशियन साइड पे आ सकते हैं, एशियन साइड से यूरोपियन साइड पे आ सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर रीजन में, ब्लैक सी के आसपास के रीजन में, टर्की की बात हो गई, इसके आसपास का इलाका Georgia, Russia, Ukraine, Romania, Bulgaria, Greece, Egypt और वो जो मैंने लेवेंट का इलाका बताया, यहाँ पे ट्रेडिंग आपकी जमीन के रास्ते से भी होती थी और समुंदर के रास्ते से भी होती थी। क्लियर हो गई बात? ठीक है। फिर आप देखोगे कि ओटोमन टर्क्स का यहाँ पे राज होगा, मतलब राइज होगा, धीरे धीरे ओटोमन टर्क्स की ताकत बढ़ेगी। Early part of the fifteen century में आप देखोगे कि टर्क्स बहुत डोमिनेंट होने लगेंगे। शुरुआत में तो क्रूसेडर्स आए, ठीक है ना, वो जो जो क्राइस्ट मतलब ये जो पोप होता थे, वो पोप मतलब रिडीम करके एक क्रूसेडर को भेजते थे। क्रूसेडर का काम क्या था कि मुस्लिम्स को पीछे पुश बैक करना। मुस्लिम्स ने अपना अलग ही रिवॉल्ट शुरू कर दिया, उन्होंने क्रूसेडर से लड़ना शुरू कर दिया। तो मुस्लिम वर्सेस क्रूसेडर्स, क्रूसेडर्स को आप क्रिश्चियन कह सकते हो। तो क्रिश्चियन, मुस्लिम्स वर्सेस क्रिश्चियन की लड़ाई बहुत लंबी चली है, बहुत लंबी चली। लेकिन आप देखोगे कि फिफ्टीन सेंचुरी आते आते यहाँ पे जो टर्क्स थे वो जीतने लगे थे और बहुत बड़ा एम्पायर था Ottoman Empire. टर्की और इसके आसपास का जो इतना का भी इलाका था वो पूरा का पूरा Ottoman Empire में आता था। तो ये जो ओटोमन टर्क्स थे ये धीरे धीरे डोमिनेट कर रहे थे। और अब आप देखोगे कि टर्की और उसके आसपास का जो भी इलाका था ना, वो धीरे धीरे टर्क्स के कंट्रोल में जाने लगेगा। टर्क यहां पे कब्जा करने लगेंगे। ओवरऑल पहले तो कॉन्स्टेंटिनोपल, जो आज की डेट में जो सिटी है इस्तानबुल की, इसको पहले कॉन्स्टेंटिनोपल बोला जाता था, इसके ऊपर कब्जा करेंगे। और अब आप समझो ये केवल एक सिटी नहीं है, इसको पैसों का गढ़ कहा जाता था उस समय पे। आप सोचोगे कि यार ये इस्तानबुल की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों बताई जाती है, ऐसा है क्या इस सिटी में, इस्तानबुल में? इस्तानबुल की लोकेशन बहुत ज्यादा स्ट्रैटेजिक है, बहुत जबरदस्त। ये लोकेशन का एक्सेस जिसके पास है वो इकोनॉमिकली बहुत ऊपर उठेगा। क्यों? क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल अगर यूरोप को और एशिया को ट्रेड करना है वाया लैंड तो उसको इस्तानबुल से होकर गुजरना पड़ेगा, पहली बात। दूसरी बात, अगर रशिया, जॉर्जिया, यूक्रेन जैसी कंट्रीज, यूरोमानिया जैसी कंट्रीज ओवरऑल Mediterranean सी का एक्सेस चाहती हैं वाया ब्लैक सी, तो इस बॉस्फोरस स्ट्रेट से निकलना पड़ेगा। और बॉस्फोरस स्ट्रेट पे कब्जा किसका होगा? जिसका इस्तानबुल पे कब्जा होगा। और जब टर्क्स ने इस्तानबुल को कब्जाया, मतलब उस समय पे इसको कॉन्स्टेंटिनोपल कहा जाता था, तो जब टर्क्स ने इस कॉन्स्टेंटिनोपल को कब्जाया तो इनकी जो इकोनॉमिक प्रोवेस थी ना, जो इनकी इकोनॉमिक ताकत थी ना, वो एकदम से बहुत तेजी से बढ़ी। फिर आप देखोगे कि टर्क्स ने सीरिया को भी कब्जा लिया, इजिप्ट को भी कब्जा लिया। अभी ओटोमन टर्क्स की बात हो रही तो हमको ये समझना बहुत जरूरी है कि ओटोमन टर्क्स के इलाके में कौन-कौन से इलाके आते थे। तो अगर आप 1683 एडी पे पहुंच जाते हो तो आपको दिखेगा कि Ottoman Empire कहां-कहां तक फैला था। हम 1914 एडी की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आ चुका था और आपको पता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में Ottoman Empire हार गया था और अंग्रेजों ने इस Ottoman Empire को बांट दिया था। उसके बाद ही इसराइल के बनने की लीव वगैरह शुरू हुई थी, वो खैर एक बात की बात है। लेकिन 1683 एडी में आप देखिए Ottoman Empire कहां कहां तक फैला हुआ था। ये पूरा का पूरा एनाटोलियन प्लेट्यू जो आज की डेट में टर्की है, ये पूरा आपका Ottoman Empire के अंदर था। ये अर्मेनिया के आसपास का इलाका, सीरिया, इधर आपको मतलब जितनी भी कंट्री दिख रही, सऊदी अरेबिया का एक बहुत बड़ा इलाका, सऊदी अरेबिया की जो ईस्टर्न बेल्ट दिख रही है, ये किसके हाथ में? ये भाई आपकी Ottoman Empire के हाथ में थी। फिर अफ्रीकन कंट्रीज, इधर इजिप्ट है, त्रिपोली, एल्जिया, अल्जीरिया, तुनिसिया, इन कंट्रीज का भी एक बहुत मेजर इलाका किसके अंदर आता था? टर्क्स के अंदर, ओटोमन टर्क्स के अंदर। इनफैक्ट यूरोप का, ईस्टर्न यूरोप का एक मेजर हिस्सा, यूक्रेन का एक बहुत बड़ा इलाका, हंगरी का एक बहुत बड़ा इलाका, बुल्गारिया, ग्रीस, ऑलमोस्ट पूरा का पूरा ग्रीस आपका Ottoman Empire के अंदर था। मतलब Ottoman Empire एक समय पे बहुत बड़ा अंपायर था। टर्क्स ने पूरी की पूरी दुनिया से जीत ली थी यहाँ पे, और ये बहुत की रीजन था, समझिए बात को। अगर यूरोप को ट्रेड करना है इंडिया के साथ तो Mediterranean सी से जाएगा ट्रेड और उसके बाद सुएज कैनाल के थ्रू पहुंचेगा रेड सी, और रेड सी के बाद गल्फ ऑफ एडन से क्रॉस करता हुआ ये अरेबियन सी का एक्सेस मिलेगा और तब जाएगा ये इंडिया की तरफ, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ। और इंडिया से पूरी दुनिया ट्रेड करना चाहती है, तो केवल इंडिया नहीं, इंडोनेशिया, मलेशिया, ये जो पूरा का पूरा साउथ ईस्ट एशिया थी, इसके साथ पूरी दुनिया ट्रेड करना चाहती थी। यहाँ से हैंडीक्राफ्ट आते थे, जबरदस्त तरीके की स्पाइसेस वगैरह आती थी। तो सबको लालच था कि भाई हमको तो ये एशिया वाले पार्ट के साथ ट्रेड करना है। तो अब एशिया वाले पार्ट के साथ ट्रेड करना है तो ये जो इजिप्ट वाला इलाका है, प्रेजेंट डे इजिप्ट वाला इलाका, रेड सी वाला जो एक्सेस है, ये वाले पोर्ट्स, एडन का पोर्ट, इन सब जगहों का एक्सेस होना चाहिए। ये एक्सेस पूरी तरीके से टर्क के पास चला गया था। जो एडन का पोर्ट आज की डेट में जहां पे है ना, वो इलाका भी आपका टर्क्स के पास पता चला गया था। तो टर्क्स यहाँ पे पॉलिटिकली डोमिनेट कर रहे थे। अब खास बात यह थी कि टर्क्स ट्रेड के अपोज में नहीं थे, ओके, ट्रेड के फेवर में थे। टर्क्स भी इस बात को जानते थे कि भाई ट्रेड वगैरह जरूरी है, हम ट्रेड को बंद नहीं कर सकते, पैसा कमाना यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी है, ओके। तो उन्होंने ट्रेड को यहाँ पे ब्लॉक नहीं किया।
फिर आगे बात की जाए, इन्होंने मोनोपोली स्थापित की। अब देखो, पहले जब क्रिश्चियंस का राज था तो उन्होंने अपने अपने इलाके में अपनी मोनोपोली स्थापित की। अब टर्क्स का राज आएगा, मुस्लिम्स का राज आएगा, तो वो अपनी मोनोपोली स्थापित करेंगे। जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला हिसाब है, जो राज करेगा वो अपने हिसाब से चीजें बनाएगा। तो पेपर का जो टेस्ट था, काली मिर्च का जो ट्रेड था, उसको मोनोपोलाइज कर दिया टर्क्स ने। अब जैसे ही काली मिर्च के ट्रेड को मोनोपोलाइज किया टर्क्स ने, ये जो यूरोपियंस थे नाराज हो गए। यूरोपियंस ने बोला भाई हमारा तो बहुत नुकसान हो जाएगा, हम तो पैसे में खाली हो जाएंगे। तो कुल मिला के आप देखोगे कि अब टर्किश पावर का एक्सपेंशन होगा ईस्टर्न यूरोप में। ईस्टर्न यूरोप में कैसे एक्सपेंशन हुआ, कौन कौन सी कंट्री से कब्जे में आई, मैंने आपको बता दी। एक बड़ी तगड़ी टर्किश नेवी यहां पे बनेगी जो कि पूरे के पूरे ईस्टर्न Mediterranean पे डोमिनेट करेगी। आप समझिए, Mediterranean का ये ईस्टर्न हिस्सा जिसके कोने पे ग्रीस, टर्की, सीरिया, इजराइल, ठीक है ना, लेबनान, आज की डेट का इजिप्ट, ये सब जो कंट्रीज आती थी ईस्टर्न Mediterranean के कोस्ट पे, ये एक टर्किश लेक बन गई थी। मतलब यहां पे टर्क्स ही डोमिनेट कर रहे थे। आज की डेट में कुछ कुछ हद तक ये जो आपके टर्की के प्रेसिडेंट है ना, रसिप तैयब अर्दोगन, ये भी करने की कोशिश करते हैं, हालांकि अब उनकी ज्यादा कुछ औकात है नहीं, केवल टर्की के अंदर ही है। बट उस समय पे जो Ottoman Empire के टर्क्स थे वो तो भाई बड़े जबरदस्त थे, बहुत बड़ी ताकत उठ के सामने आया था आपका Ottoman Empire. अब जब पूरा का पूरा ईस्टर्न Mediterranean के ऊपर ही टर्क का कब्जा होने लगा तो यूरोपियंस की हालत खराब। यूरोपियंस को लगा कि ऐसे तो पागल हो जाएंगे यार। फिर यहां पे वेनिस, ठीक है ना, वेनिस एंड जेनोवा, ये भाई ओरिएंटल गुड्स के ट्रेड में बहुत एक्टिव थे। अब ये वेनिस और जेनोवा की लोकेशन देखिए, इस पर्टिकुलर इलाके में आपको वेनिस यहां नजर आ रहा है, दिस इज बेसिकली वेनिस, और जेनोवा यहां मार्क नहीं हो रखा, but Genoa is somewhere here. ध्यान से देखिएगा, ये यहां पे कहीं पे जेनोवा है, ओके, तो जेनोवा इज समवेयर हेयर और वेनिस इज हेयर. तो ये जो जेनोवा और वेनिस, यहां से बहुत सारे ओरिएंटल गुड्स में ट्रेड हुआ करता था। तो इन पर्टिकुलर टेरिटरीज के जो लीडर्स थे ना, उन्होंने बोला कि भाई चलो हम तो टर्क्स के साथ अपनी मांडवली कर रहे हैं, क्योंकि टर्क्स का सीधी सीधा हिसाब था कि भाई ट्रेड करना चाहते हो तो हम आपके साथ ट्रेड में इन्वॉल्व हैं, टैक्स वगैरह लगाते थे जो भी इनके इलाके से गुड्स वगैरह निकलते थे। तो ये जो आपके वेनिस के आसपास के जो लोग थे और जो जेनोवा वाले थे, उन्होंने बोला कि ठीक है भाई हम आपके साथ यहाँ पे ट्रेड करेंगे। तो वेनिस और जेनोवा ये ओरिएंटल गुड्स के ट्रेड में आप कह सकते हो पहले से ही एक्टिव थे। तो उन्होंने बोला कि भाई देखो टर्क से लड़के कोई फायदा नहीं है, वेनिस वालों को भी और जेनोवा वालों को भी इसी ईस्टर्न Mediterranean के थ्रू सामान निकालना है, तो अगर हम टर्क से लड़ाई कर लेंगे तो हमको मिलने कुछ नहीं वाला है। तो जब हमको मिलने कुछ नहीं वाला है तो क्या मतलब है लड़ाई करके। एक मैं और बात बता दूं आपको, स्विस कैनाल के थ्रू मैंने आपको बताया ट्रेड होता था, मैं थोड़ा सा यहाँ मिटा देता हूं नहीं तो बड़ा मैसी सा लग रहा है।
मैंने आपको बताया स्विस कैनाल के थ्रू ट्रेड होता था, इधर से स्विस कैनाल निकलती है, लेकिन स्विस कैनाल ऑफिशियली ओपन हुई है 1869 में। तो उससे पहले समुंदर और लैंड दोनों के थ्रू ट्रेड हुआ करता था। तो समुंदर Mediterranean सी और थोड़ा बहुत लैंड के थ्रू ट्रेड होगा तब सामान अरेबियन सी में पहुंचता था। क्योंकि स्विस कैनाल 1869 में ओपन हुई है। और आप समझ दो कि जो Ottoman Empire का रूल था ना इन इलाकों में, वो 1914 तक था। तो ये भी याद रखिएगा, मतलब बहुत लंबे समय तक यहाँ पे जो Ottoman Empire था वो डोमिनेंट रहा था। हालांकि उनकी टेरिटरी यहाँ पे आप कह सकते हो कि थोड़ी कम हो गई थी। तो ये जो वेनिस के लोग थे, जेनोवा के लोग थे, इन्होंने क्या बोला कि भाई हम तो भाई टर्क्स के साथ यहाँ पे ओवरऑल मांडवली कर ले रहे हैं, फालतू में इनसे लड़ने का कोई फायदा नहीं है। लेकिन यहाँ पे टर्क्स के साथ लड़ाई का बीड़ा किसने उठाया? आप कह सकते हो कि टर्किश डेंजर से यूरोपियंस परेशान थे और कुछ यूरोपियंस की ईगो बहुत ज्यादा बड़ी थी। उन्होंने बोला कि भाई इनसे नहीं झेल पाएंगे। तो Mediterranean के ईस्टर्न पार्ट में अगर टर्क्स डोमिनेट कर रहे थे तो वेस्टर्न पार्ट में दो कंट्रीज डोमिनेट कर रही थी, एक थी आपकी स्पेन और एक थी आपकी पोर्तुगल। तो स्पेन और पोर्तुगल ये दो ऐसी कंट्रीज थी जो कि आप कह सकते हो कि Mediterranean के वेस्टर्न पार्ट में। तो ये स्पेन इधर दिख रहा है तो इधर आपको पोर्तुगल नजर आएगा। ओके, तो पोर्तुगल और स्पेन ने बोला कि हम भैया बीड़ा उठाएंगे, हम इन टर्क्स को पीछे की तरफ ढकेलेंगे। अब यहां पे किस प्रकार से लड़ाई शुरू होगी, इस लड़ाई को मैं अगली वीडियो में टेकअप करूंगा। क्योंकि ये टॉपिक काफी इंटरेस्टिंग है और इसको समझने के लिए एक इंटरेस्ट जगाना बहुत जरूरी है, तो बहुत ज्यादा लंबा नहीं मैं करना चाहता हूं, धीरे धीरे करके वीडियोस को मैं टेकअप करूंगा, ओवरऑल चीजें खत्म करने की कोशिश करूंगा। आशा करता हूं आपको वीडियोस अच्छी लग रही है दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा लोगों से इस वीडियो को शेयर करिए, ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं तो हेल्प करें, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम को ग्रुप ज्वाइन ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। हर चीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Have a great day friends, good bye, take care.